फ्रेंड्स, मैं doctor Anuj India TV online in TV media network से हूँ और मैं राष्ट्रपति भवन के सामने हूँ और हमारे देश के ये चार युवा चार अलग अलग देश के भाग से आए हैं और ये सैर सपाटे के मोड से आए हैं, लेकिन आज India TV Online इन लोगों से पूछती है कि आप अपने देश के भविष्य को या जो देश में हो रहे हैं उसके लिए क्या कहना चाहेंगे। अपना परिचय बताएं और अपने देश के फ्यूचर और अपने फ्यूचर के बारे में कुछ डिस्कस करें।
मैं देवी दयाल निराला, जो हमारे देश की गौरव की बात है, जो हमारे फौज या राष्ट्रपति बनने वाली हैं द्रौपदी मुर्मू, एक ही आदिवासी कम्युनिटी से बिलोंग करती है, जो ये किसी देश की गौरव को बताता है कि कि भारत में कोई भी इंसान राष्ट्रपति बन सकता है। और उनका फ्यूचर कैरियर भी बहुत अच्छा रहा है। उन्हें best M L best M L A का अवार्ड भी मिल चुका है, नीलांथा अवार्ड उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा। और ये कॉमर्स और फिशरी मिनिस्टर भी रही हैं उड़ीसा में।
जी।
और ये देश के लिए बहुत अच्छी बात है कि देश ने ऐसे लोगों को मौका दिया है कि जो कोई भी आम इंसान भी सोच सकता है कि भारत के सर्वोच्च पद पर कोई भी विराजमान हो सकता है।
जी। जी। निराला, सपने क्या हैं आपके, क्या बनना चाहते हैं आप?
इस मैं तो <clears throat> आगे चल के देश के <clears throat> सेना में अपना करियर बनाना चाहता हूँ।
ये योगदान करना चाहता हूँ।
जी।
धन्यवाद। आप बताइए, आपका नाम, परिचय और क्या मैसेज देना चाहेंगे राष्ट्रपति जी को?
मैं विकास कुमार बिहार से बिलोंग करता हूँ, स्पेशली नवादा डिस्ट्रिक्ट से। एंड आज मैं बात करने जा रहा हूँ कि अभी सर जैसा ने पूछा कि राष्ट्रपति के बारे में, तो ये काफ़ी गौरवशाली हमारे लिए बात है कि जहाँ पे एक तरफ हम विमेन एम्पावरमेंट की अक्सर हम बातचीत करते हैं विमेन एम्पावरमेंट को लेकर के, तो ये कहीं ना कहीं एक मैसेज होगा हमारे कंट्री के सिटीजन के लिए कि न सिर्फ हम बात कर रहे हैं बल्कि एक्चुअली हम ग्राउंड लेवल पे इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं कि जो कि ऐसे काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं कि ये सम्मानित पद है। तो ऐसे सम्मानित पद पे जब हम एक महिला को पद स्थापित करते हैं तो ये काफ़ी गौरवशाली हो, होता है और ये कहीं ना कहीं देश के जनता को एक मैसेज जाता है कि we are work for you and only for you.
Okay, क्या बनना चाहते हैं आप, क्या करना, देश की कैसे सेवा करेंगे?
मैं मैं एयरफोर्स में ऑफिसर बनना चाहता हूँ।
वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बहुत बधाई हो। आप बताइए अपना परिचय और क्या मैसेज देना चाहेंगे आप राष्ट्रपति महोदया को जो चुनी जानी है,
मैं बस यही कहना चाहूँगा कि
नाम और ये सब।
मैं पंकज प्रजापति, मैं उत्तर प्रदेश प्रयागराज से बिलोंग करता हूँ।
हम्म,
मैं यही कहना चाहूँगा कि ये बहुत अच्छी बात है कि भारत में एक महिला के लिए बहुत गर्व की बात है कि वो एक राष्ट्रपति बनने जा रही हैं। दूसरी राष्ट्रपति पहली प्रतिभा पाटिल रह चुकी हैं और दूसरी आदिवासी महिला जो कि बीजेपी गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा किया है और उन्होंने इनको पदस्थापित करने का एक बहुत अच्छा।
क्या करना बनना चाहेंगे प्रजापति आप?
मैं भी सेना में ऑफिसर बनना चाहता हूँ।
वाह, वेरी गुड। और आप बताएं।
जी अ, मेरा नाम अंकुर सिंह है, मैं यूपी कानपुर से बिलोंग करता हूँ और मैं हालांकि अभी मैं बहुत ज़्यादा ही खुश हूँ इस चीज़ को देखकर कि किसी फ़ीमेल को फिर से एक बार मौका मिल रहा है देश के सर्वोच्च पद पे विराजित होने के लिए। और मैं बस यही कहना चाहूँगा कि जैसे कि वो तीनों सेनाओं की प्रमुख होंगी, सबसे जो चीफ होती हैं तीनों सेनाओं की, वो हैं वो।
कमांडर इन चीफ।
तो मैं बस इतना चाहता हूँ कि जो इंडियन डिफेंस फोर्सेस है, उसकी जो वैल्यू है और उसकी स्ट्रेंथ है, उसको बढ़ाने के लिए उस पर कुछ ना कुछ काम किया जाए। और जो देश के डिफेंस मिनिस्टर हैं, उनको वो अपने अंडर में और अपने जो उन्होंने जैसे सोशल वर्क किया है, उसी तरह से वो इंडियन डिफेंस फोर्सेस के लिए भी कुछ स्पेशल करें।
अच्छा, और क्या सपना सपना क्या है आपका, क्या बनना चाहेंगे?
बस इतना ही। सपना मैं कुछ ही दिनों में इंडियन डिफेंस फोर्सेस का एक ऑफिसर बनने वाला हूँ, तो I would like to work under her.
वाह, वेरी देखिए देखिए हमारे ये ऑफिसर बनने वाले हैं इंडियन एयर एयरफोर्स के ना, जी एयरफोर्स में ऑफिसर होंगे।
जी।
और ये हमारे तीन साथी यंगस्टर्स जो ये भी उसी कतार में खड़े हैं कि कोई डिफेंस में, कोई और नेवी में और कोई अन्य एयरफोर्स में जाना चाहते हैं। तो ये देश के हमारे धरोहर हैं, यही देश के रत्न हैं और इन्हीं लोगों के लिए ये राष्ट्रपति चुनी जाती हैं, इन्हीं लोगों के लिए वहाँ प्रधानमंत्री भी चुने जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपके India TV Online इसलिए बता रही है क्योंकि आप इंस्पायर्ड हो इन युवाओं से और उस महिला से कि जो अपनी ज़िंदगी की शुरुआत वो एक शिक्षिका से की और आज वो राष्ट्रपति भवन में बैठेंगी। आप इंस्पायर्ड हो उस व्यक्ति से कि पिताजी की चाय के बिजनेस में सपोर्ट करने वाला व्यक्ति आज उस जगह पर हेड होके बैठते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। तो आप इंस्पिरेशन ले सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को बहुत बेहतर कर सकते हैं। इन युवाओं को धन्यवाद देने के साथ साथ नमस्कार, doctor Anuj Sharma, India TV online, in TV media network की तरफ से नमस्कार।